हलो एस्पीरेंट्स आज हम पढ़ेंगे modern history का topic dual government in Bengal कब से कब तक 1765 से 1772 तक रहा अब देखे रोबर्ट क्लाइब आए थे तो उन्होंने introduce किया था ये dual system of government which means the rule of two मतलब दो लोग किसी particular area पे शासन करेंगे एक हो गई हमारी East India Company एक हो गई Nawab of Bengal लेकिन जो भी पैसों का काम था जुडिशियल फंक्शन से रेवैन्य फंक्शन से पुलिस फंक्शन से वो सारे East India Company के पास थे और जो भी peace and order maintain करना है हर एक चीज maintenance का काम Nawab of Bengal के पास था अब देखे अगर आप पूरी की पूरी वीडियो इन डिटेल देखना चाहते हैं आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके Modern History Handwritten Notes की प्रेलिस देख सकते हैं वहाँ पे स्टार्टिंग से एंड तक हर एक वीडियो मैंने Synchronized Way में लगाई हुई है वहाँ आप देख सकते हैं इसी के साथ मेरे चैनल पे आपको GS के हर एक सब्जेक्ट के Handwritten Notes मिल जाएंगे सो पढ़ने के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें